जल्दी जल्दी घर के सारे काम निप्टा, बेटे को स्कूल छोड़ते हुए आफिस जाने का सोच घर से निकल ही रही थी कि… फिर पिता जी की आवाज आ गई बहु जरा मेरा चश्मा तो साफ कर दो और बहु जल्लाती हुई कपडाला चश्मा साफ करने लगी इसी चक्कर में बेटा स्कूल में और खुद आज फिर आफिस देर से पहुँची गाहे बगाहे पिता जी की यूँ घर से निकलते हुए पीछे से आवाज देने की आदत बहु को अच्छी नहीं लगती थी पर जानती थी कि पलंग से ना उठपाने के बावजूद पिताजी पूरे दिन में उसे यही एक दो काम ही तो कहते थे काम छोटा सा था पर आफिस जाने की भी तो जल्दी होती थी सुबह सुबह एक दिन पती से चर्चा की पती की सला पर अब वो सुबह उठते ही पिताजी का चश्मा साफ करके रख देती लेकिन फिर भी घर से निकलते समय पिताजी का बहु को बुलाना बंद नहीं हुआ दिन बीते एक समय वो आया कि समय से खींचा तानी के चलते अब बहु ने पिताजी की पुकार को अंसुना करना शुरू कर दिया एक दिन आफिस की छुट्टी थी तो बहु ने सोचा क्यों ना घर की साफ सफाई कर लूँ अचानक पलंग से नीचे गिरी पिताजी की डायरी हाथ लग गई उसे पलंग पर उठा कर रखते हुए उत्सुकता हुई कि देखू तो सही पिताजी सारा दिन क्या लिखते रहते हैं यही सोचकर यूँ ही खोल दिया एक पन्ना उस पन्ने पर लिखा था मेरी प्यारी बहु आज की इस भागदौर भरी जिन्दगी में घर से निकलते समय बच्चे अकसर बड़ों का आशिरवाद लेना भूल जाते हैं बस इसी लिए जब तुम चश्मा साफ कर मुझे देने के लिए जुकती हो तो मैं मन ही मन अपना हाथ तुमारे सिर पर रख देता वैसे मेरा आशीश सदा तुमारे साथ है बेटा आखे नम हो गई बस अगले दिन से ही बहु ससुर का रिष्टा मानो पिता पुतरी में बदल गया अब पांच मिनट पहले तयार होकर बेटे को स्कूल छोड़ने के लिए पिता जी की आवाज से पहले ही बहु चश्मे को साफ कर देती पीने के पानी का जग उनके पलंके सिरहाने रखती जाते समय लाड़ प्यार से दो-चार वाक्यों में सारे दिन की हिदायते देती कभी उनके फलिया दवाई ना खाने का उलहाना और अंत में अच्छा बाबुजी आफिस को देरी हो रही है चलो बेटा बाबुजी को बाई बोलो कहकर घर से निकलती बूड़ी हड़ियों में ना जाने कैसे ताकत से आने लगी दवाई वही थी पर सेहत में सुधार दस गुना होने लगा था पिताजी स्वस्थ होने लगे थे परंतु अचानक एक दिन रिदय गती रुख जाने से स्वर्ग सिधार गए उनके अंत समय में उनके मृत देह के चेहरे पर संतुष्टी के भाव की भी पूरे परिवार में खूब चर्चा हुई थी आज पिताजी को गुजरे ठीक दो साल बीच चुके हैं आज भी बहु रोज घर से बाहर निकलते समय पिताजी का चश्मा साफ कर उनके टेबल पर रख दिया करती है उनके अंदेखे हाथ से मिले आशीश की लालसा में आज भी सुबा घर से निकलते हुए नाजाने क्यों ऐसा लगता है कि अभी आवाज आएगी बहु जरा मेरा चश्मा तो साफ कर दे माता पिता का अद्रिशे आशीश ही इश्वर की कृपा द्रश्टी है जीवित माता पिता की सेवा मरनो परांत किये गए पित्री कर्म से कहीं अधिक उत्तम है जीवन में हम बहुत कुछ महसूस नहीं कर पाते और जब तक महसूस करते हैं तब तक वो उमसे बहुत दूर जा चुका होता है आईए इन बुढ़े वरिक्षों को जल रूपी सने तता सेवा रूपी खाद से संजो कर फिर से युवा सुस्थ तता हरा भरा करने का प्रयास करें